आज का वीडियो में आपको जानकारी दूंगी कि अक्टूबर मंथ में आपको किस तरीके से hibiscus यानी गुड़हल plant को केयर करना है, कि गुड़हल का plant अक्टूबर से लेके पूरा सर्दी तक आपका garden में फूलों से भरा रहे। गुड़हल plant में जो मैं fertilizer दूंगी, इसके लिए बाहर से कुछ खरीदारी करने का ज़रूरत नहीं है। घर पे किचन से ही हमारा तरह तरह के जो fertilizer, homemade fertilizer निकलते रहते हैं, इसी से ही गुड़हल plant को हम फर्टिलाइज करेंगे। और ये hibiscus का plant ऐसे एक plant होता है कि fertilizer के साथ साथ ये केयर भी मांगते हैं। केयर बोले तो ऐसे कुछ भी नहीं है, ऐसे ज़्यादा केयर से plant को आपको ज़्यादा से ज़्यादा सनलाइट पे रखना है। plant का जो मिट्टी है इसको सूखने आपको देना नहीं है, हर टाइम मिट्टी पे मॉइस्चर बना के रखना है। और plant में मिलीबग ना लगे इसके लिए आपको ध्यान देना है, क्योंकि मिलीबग एक ऐसे कीड़ा होता है एकदम चिपक के plant के साथ बैठे रहते हैं। जब तक अच्छा तरीके से आप मिलीबग को हटाएंगे नहीं तब तक आपका plant से मिलीबग जाएगा ही नहीं। तो मिलीबग के लिए भी हम किचन से ही हमारा प्रोडक्ट मिल जाएगा। मिलीबग के लिए हम अप्लाई करेंगे तो हमारा plant बहुत ही अच्छा बढ़िया तरीके से चल पड़ेगा। तो पहले देखिए गुड़हल का केयर में पहले ही आते हैं fertilizer का, और fertilizer किस तरीके से आपको देना है। plant का जो सॉइल है, सॉइल को आपको मंथ में एक बार fertilizer देना ही देना है। मैं सॉलिड fertilizer का बात कर रही हूँ। सॉइल में मंथ में एक बार fertilizer देने के मतलब ये है कि, कि पौधा को धीरे-धीरे fertilizer मिलते रहेगी। fertilizer का कमी के कारण में plant का ग्रोथ रुकेगा नहीं और flower खिलते ही रहेगा। तो चलिए आपको दिखाती हूँ कि कौन सा fertilizer भी plant में दूंगी और किस तरीके से दूंगी। तो देखिए पहले आपको दिखा देती हूँ कि ये जो डस्ट आप फॉर्म में देख रहे हो fertilizer, आज हम hibiscus plant में इस fertilizer, ये homemade बिल्कुल फ्री का fertilizer है, इस fertilizer को plant में डालेंगे। इसके साथ साथ और भी दो fertilizer plant में डालेंगे। ये अक्टूबर मंथ का केयर बता रही हूँ, जैसे नवंबर दिसंबर आएगा, अलग-अलग मंथ में हम अलग-अलग केयर hibiscus plant के साथ करते रहेंगे। उसके बाद देखिए ये दूसरा fertilizer है, ये भी हमारा गुड़हल plant के लिए बहुत ही बढ़िया एक homemade fertilizer है। इसमें पोटेशियम है, इसमें आयरन है, इसमें कैल्शियम है। और यह है तीसरा fertilizer, इसमें भरपूर मात्रा में पोटेशियम यानी फूल खिलाने के लिए जो पोटेशियम का ज़रूरत होता है इस fertilizer से मिल जाएगा। तो जब भी plant में fertilizer देना है, हमेशा plant का जो सॉइल है, टॉप सॉइल है, उसको अच्छे से क्लीन करना है, plant को क्लीन कर लेना है। देखिए जो सूखे हुए फूल है, जो सूखे हुए ब्रांचेस होता है, उसको सब आपको काट करके क्लीन कर देना है।
उसके बाद ही आपको क्या करना है, plant का ये जो सॉइल है इसको अच्छा तरीके से आपको गुड़ाई कर लेना है। एक से डेढ़ इंच तक plant का सॉइल गुड़ाई कर लेना है। इससे क्या होगा, एयर सर्कुलेशन बहुत ही बढ़िया रहेगा, plant का जड़ों में हवा का आना जाना होगा, फ्रेश एयर मिलेगा यानी ऑक्सीजन मिलेगा और plant हेल्दी बना रहेगा। जब fertilizer देंगे हम कभी-कभी ये भी कर सकते कि ऊपर का जो टॉप सॉइल है उसको निकाल के पहले हम fertilizer का लेयर दे देंगे, उसके बाद ये जो हमने टॉप सॉइल निकाल के रखी हो इससे हम ढक देंगे यानी कवर कर देंगे। अब देखिए इसमें मैं fertilizer दे रही हूँ, ये है ऑनियन पील fertilizer, यानी ऑनियन यानी प्याज का जो छिलका होता है उसको अच्छे से मैं सुखा के उसके बाद इसको पाउडर बना लिया है और उसके बाद plant के जड़ों के चारों तरफ इस तरीके से स्प्रेड कर देना है। ऑनियन पील fertilizer इसको बोलता है। नेक्स्ट हम दे रहे हैं ये गार्लिक यानी लहसुन का छिलका, इसको भी सेम तरीके से छाया में हम सुखा लिया था पील को, उसके बाद इसको देखिए डस्ट बना लिया है और इस तरीके से plant का सॉइल का चारों तरफ हमको दे देना है। दो टेबलस्पून दीजिए, तीन टेबलस्पून दीजिए, इसमें कोई नुकसान नहीं है, ये हंड्रेड परसेंट ऑर्गेनिक है। और देखिए जो सूखे हुए फूल है उस वो भी हम दे देंगे। इस फूल में कोई इन्फेक्शन नहीं है, इसलिए हम सूखे हुए फूल को भी दे देते हैं, क्योंकि hibiscus जो flower होता है इसमें थायामिन पाया जाता है जो फूल खिलाने में मदद करता है। उसके बाद देखिए ये पोटेशियम में भरपूर बनाना पील fertilizer हम दे दिया है। इसको भी मैं छोटा-छोटा टुकड़ा कर लिया था और शेड में सूखा के fertilizer बना लिया था। तो इस तरीके से हम fertilizer डालने के बाद जो मिट्टी हमने निकाल लिया था मिट्टी को भी ऊपर से ढक दूंगी। तो इस तरीके से हमको hibiscus का सॉइल को केयर करना है मंथ में एक बार, एक से डेढ़ महीने के बीच में भी आप कर सकते हो। तो इस तरीके से गमले में आपको केयर कर लेना है। उसके बाद हर दस दिन के बाद बाद आपको लिक्विड fertilizer plant में डालते जाना है, तभी आपका hibiscus plant में बहुत ही बढ़िया तरीके से फूल खिलते जाएगा। कोई भी सीज़न में, सीज़न का कोई प्रॉब्लम नहीं है। देसी hibiscus का बात करूँ तो सर्दी में थोड़ा सा छोटा हो जाता है इसका फूल और फूलों का जो क्वांटिटी है वो भी थोड़ा कम हो जाता है, पर फूल आपका plant में आते ही जाएगा। अब हमको क्या करना है, plant को पत्ते को क्लीन करना है। मेरा इस hibiscus में एक भी मिलीबग नहीं है, इसलिए मैं क्या कर रही हूँ, पानी का तेज धार से पत्ते को बहुत ही अच्छे से वॉश कर रही हूँ। इस तरीके से आप पानी से भी plant को वॉश करते रहेंगे तो मिलीबग भी बहुत ही कम लगता है।
हमको और क्या करना है। October month में Hibiscus का plant हम इस तरीके से केयर करेंगे। आज का वीडियो आपको अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक शेयर करना और मेरे चैनल पे नया आए हो तो चैनल को प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब भी कर लीजिए। मिलते हैं और कोई नया इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए thank you friends, thanks for watching.